श्रिमान्वेंकटनाथार्यकवितार्किककेसरी वेदांताचार्यवर्योमे सनिधत्तां सदाकृदी यन् मूलम इद्रिक्प्रतिभाति तत्वं या मूलमाम् नायमहाद्रुमानां तत्वेन जानंति विशुद्ध सत्वाहां पम्ते यतु मूलम इद्रिक्प्रतिभाति तत्वं या मूलम् आमनायमहाद्रुमानां तत्वेन जानंति विशुद्ध सत्वाहां त्वाहां अक्षरां अक्षरमात्रिकां ते यह अक्षरमात्रिकां त्वाहां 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 यह अक्षरमात्रिकां त्वा यन मूलम यत मूलम इद्रिक प्रतिबाती तत्वम इद्रिक इस प्रकार इद्रिक का मतलब है इस प्रकार अम जो जिस प्रकार चेतना चेतनात्मक प्रपंच को हम देख रहे हैं इस दुनिया में चेतन और अचेतन दो तत्व मुख्य रूप से है इसके अंतर्यामी रूप से परमात्म तत्व है यही तत्वत्रे है चित चित अचित इश्वरहा आगर स्तोत्र रत्मे भी आलवंदार स्तोत्र में भी तत्वेन यस्चित चित इश्वरह तत्वभाव भोगापवर्ग तदुपाय गतीरुदारह संदर्शयं निरमिमीत पुरान रत्नम तस्मीनमो विश्णु पुरान के रूप से जिन्होंने प्रनेयन किया है तस्मही नमाम मुनिवराय पराशराय सा पराशरण जी के लिए अपना प्रनाम निवेदन करते हैं यामुनाचारी जी आलवंदार स्वामी जी तो चित अचित आत्म की जो प्रपंच है यीद्र की का मतलब चित अचित रूपेन यीश्वरत रूपेन हम वेदान्त से जानते हैं वेदान्त अचित सब को यीश्वर की अंतर्यामी है ऐसा हम समझते हैं उसी चीज को इदर कहते हैं यत मूलम ये यन मूलम जिस चेत्रा चेत्रात्मक प्रपंच का सब का कारणभूत तत्व है जहां से ही ये सब उत्पन हुआ है ऐसा यन मूलम इद्रिक परतिबाति तत्वम या मूलम आमनाय महाद्रुमानम वेदरुपी बड़े-बड़े जिस परमात्मा का निश्वास उच्वास निश्वास को ही वेद कहते हैं ऐसा जो उच्वास निश्वास का मतलब है जो प्रानवायू को अंदर लेते हैं और बाहर चोड़ते हैं ये निश्वास निश्वास शब्द से कहा जाता है ये उच्वास निश्वास शब्द से कह यह और कुछ नहीं है वेद जो है भगवान का श्वासोच श्वास है या मूलम आमनाय महाद्रुमानम जो परमात्म तत्व ही आमनाय रूपी बड़े-बड़े पेडों का भी कारण बनता है कारण बनता है या मूलम आमनाय महाद्रुमानम तत्वेन जाननती विशुद्ध सत इस दुनिया में भी शुद्ध सत्व में लोग हैं क्या तो बहुत कम लोग हैं रजोगुण तमोगुण को बहुत कम जोर करके सत्वगुण को बहुत उंचा रखना ही महरशियों का मुख्य काम है ये तपस्या में क्यों रहते हैं तपस्वी क्यों बनते हैं और ये चारों आ क्रमचर आश्रम ग्रहस्त आश्रम वानप्रस्त आश्रम सन्यास आश्रम ये सब क्यों स्वीकार करते हैं क्रमचा हम योगी बनने के लिए प्रयास है ये ऐसे तत्वेन विशुद्ध सत्व लोग जो योगी समराट होते हैं बड़े बड़े योगी होते हैं वो सब तत्वेन जानन्ती यतार्त को जानते हैं इस यतार्त तत्व को परमात्म तत्व को जानते हैं तत्वेन जानन्ती विशुद्ध सत्वाहा त्वाम अक्षराम अक्षरमात्रकाम ताम अक्षराम अक्षरमात्रकाम अक्षर शब्द से उसे जानते हैं कभी भी नाश नहीं होने वाला तत् तो आक्षर शब्द से कहे जाने वाले जो अक्षर के रुप्श में अक्षर जो है ये सब का भी मातर का ये सब का भी मुलभूत तत्त जो है वो ही परमात्मा है क्योंकि ओम शब्द जो है ओम शब्द से प्रनाव से प्रतिपाद्य परमात्मा है अकार उकार मकार से ही ये संपूर्ण दुनिया दुनिया में रहने वाले अक्षर हो या दुनिया में रहने वाले वस्तुतत्व हो ये सब प्रनाव से निश्पन है ऐसा प्रतिपादन करता ह अप्षार्म के रूप से पूसम पूर्ण जगत इस ओम से ही निश्पन हुआ आकार आर्थो विष्णुहूं मकार आर्था जीवहा जो इश्वर तत्व और जीवतत्व इन दोनों को जुडाने वाले वाली जो भगवती तत्व तीनों को आकार उकार मकार प्रणव बताता है ऐसा हम वहां भी समझते हैं प्रणव आर्थ में तो तादर्श है अक्षराम अक्षर मात्र काम इस सब ककारादी अक्षरों का अकारादी अक्षरों का भी मात्र का मुलबूत तत्व के रुप से इस हायक्रिव भगवान को ही जानते ही शुद्ध सत्व में लोग और शुद्ध सत्व में लोग अपने ध्यान में निरंतर ध्य जान में हायग्रीव भगवान को ही जानप्रदात्री देवता के रुप से संपूर्ण जगत का उद्भवस्तान के रुप से संपूर्ण जहां जहां विराजमान है ऐसा तत्व के रुप से जहां से वेद निश्पन हुआ हो ऐसे तत्व के रुप से इस आयग्रीव भगवान असे सभी बता सकते हैं और अब बेधा भी पाट बेध है आगे काश लूग बताते हैं अभ्याकर्ताद भ्याकर्तवान सित्वं नामानि रूपानि चयानि पूर्वं शम्संति तेशाम चरमाम प्रतिष्टाम वागीश्वरत्वाम त्वदुपग्यवाचहाम अव्याकृतात व्याकृतवान असी त्वं नामानी रूपानी चय यानी पूर्वं शंसंती तेशाम चरवाम प्रतिष्ठाम वागीश्वरे त्वाम त्वदूपग्नियवाचा हा ऐसा पदच्चेत कर ले मागीश्वरे ऐसा भगवान का संबोधन है वाग तत तो जो है अरतात सरस्वती तत तो जो है अरतात एक ज्ञान प्रदात्री देवता के रूप से हम सरस्वती को जानते हैं ना उसे वाग देवी भी बोलते हैं अत्वा वेद वानी रूपी जो बचन है वेद संपूर्न वेद रूपी जो वानी है उसे भी उसका भी ई मैं में भी इसलिए वागीश्वर है पूर्वं त्वं पहले आप वागीश्वर है पूर्वं अस्रिष्टी के पहले त्वं अभ्याकृतात यानि नामानी रूपानी व्याकृतावां अभ्याकृता मुलब प्रकृती से अर्थात मुलब प्रकृती ही ऐसा है एक प्रकृती अब्याकृतात यानि नामानी रूपानी व्याकृतावान जिस नामरूपम्च भूतानम कृतियालांच प्रपंचनम वेदशब्देव्य येवादव देवादी नाम चकारसहा ऐसा विश्णु तुरान कहता है अर्था सृष्टी के पहले और उसके पहले भी सृष्टी थी अनाद काल से सृष्टी आ रहा है कभी प्रले आ गया समझे लिजिए प्रले में दाता यथा पूरुम अकलपेद प्रले के पस्चात पहले जैसी ही सृष्टी बगवान स्फिर से करते हैं तब कैसे करते हैं आधार क्या है किस परकार बनाना ऐसा कुछ नियम है ऐसा पूछ ना देती है ये इंद्र है इंद्र है तो सहसराक्ष हैं अजार आंख वाला है चत्रमुक हैं ब्रह्मा हैं चार्मुक वाला है ऐसा वेद कहता है सब के बारे में उनी शब्दों को स्मरन करके उसके पहले कैसे थे उसको याद करके स्मरन पूर्वक संपूर्न स्रिष्टी को भगवान फिर से बेद शब्द से ही बनाते हैं इसलिए अव्याकृता आत व्याकृत वा नसी अव्याकृत से जिस नाम को और जिस रूप को जिस गटपटा दी गट है गर है मनुष्य है और अज है गज है पशु है पक्षी है मानव है दानव है इन सब को नाम जो भी नाम है और जव भी रूप है, मेरा नाम हो, मेरा रूप हो, मेरा स्वरूप हो, करचरनादी अब ये वो हो, इन सब को कैसे बगवान स्रिष्टी करते हैं, वेद से ही लेकर करते हैं, याकृतवा नसी आप ही स्रिष्टी करते हैं बगवन, तेशाम चरमाम प्रतिष्टाम त्वाम, परंतु आप ही सब का कारण हो, कुछ लोगी जान पाते हैं, तेशाम चरमाम प्रतिष यह एक एक शब्द भी अंतता परमात्मा का ही बाचक है गट बोलें तो not only part is the meaning उसका मतलब केवल part नहीं है परंतु गट की घट भी है और गट का अंतरियामी जो परमात्मा है वो भी मतलब है कुछ लोग कहते हैं गट तो जाती मतलब है आकरती उसका जो शेप है वो ही मतलब है गट शब्द का गट विकती मतलब है ऐसा कुछ लोग बताते हैं परंतु उसका अंतरियामी परमात्मा भी गट शब्द का अर्थ है आईतदात्मिदम सर्वं ये पूरा दुनिया परमात्म जहां जाकर अंत में परमात्मा में ही जाकर परियवसान होते हैं जहां समाथ तो होते हैं ऐसा त्वाम तुझे है तो दुपक्या वाचस शमसंती आपी से आपी ने जिन वेदों में अमुक शब्दों का प्रयोग किये हैं उनी शब शब शब्द आपी को बताते हैं। आपके अरावा और किसी में परियवसान होने में वो असमर्त हैं। आपी अंतर्यामी है। तबी इन सब वस्तों का वस्तुत प्राप्त हुआ। एक नाम प्राप्त हुआ। एक सुरूप प्राप्त हुआ। नहीं तो इन सब को परमात्मांतर्यामी के रूप से नहीं विराजमान होते हैं। अगर तो इन सब को ऐसा नाम इत्यादी नहीं हो सकता। न तो शेप हो सकता ऐसी परिष्डिति में हम आज समझ कर बताते हैं मंतरो यमेती सदा आत्मा अंतरियाम यम्रतहा ऐसा अंतरियाम इब्राह्मन ब्रहदारंडे को परिशत में इन सब चीजों को परमात्मात्म का है परमात्मा ही इन सब का भी आत्मा है जैसे हमारे लिए आत्मा एक है शरीर के लिए आत्मा है उसी प्रकार जिकत सर्व परमात्म आमानि रूपानिच यानि पूर्वंशं संतितेशां चरमां प्रतिष्टां बागीश्वरत्वां तोद भज्य पाचाहां। आगे काश्लोग देखते हैं। मुख्धेंदु निष्यंद विलो भनियां मूर्तिं तवानन्द सुधा प्रसूतिं। विपश्चितस्चेतसिभावयंते वेलामुदारामिवदुधसिंदों। मुख्धेंदु निष्यंद विलो भनियां मूर्तिं तवानन्द सुधा प्रसूतिं। विपश्चितस्चेतसिभावयंते वेलामुदारामिवदुधसिंदों। मुग्देंदु निश्यंद विलोभनियाम मूर्तिम तवे आनंद सुधा प्रसूतिम विपश्चितहा चेतसी भावयंते वेलाम उदाराम इवे दुग्दसिंधो हो ऐसा पदचेद है मुग्देंदु निश्यंद विलोभनियाम जो चोटा सा चंद्र है और जैसे अमावास्या के बाद फिर से चंद्र जैसे बड़ा होना शुरू करता है तो तब चोटा जो चंद्र है उस चंद्र का सुरूप जिस प्रकार है वैसा मुग्देंदु निश्यंद विलोभनियाम और उस चंद्र से निकलने वाले अमर्त जैसे दीकने वाले हो भगवन अर्जाद परमात्मा कि सप्रकार दिखाई देते हैं कि उसके लिए एक उदाहरण कहते हैं क्योंकि अमर्त किरन हा ऐसा चंद्र का नाम है चंद्र से अमर्त किरन जो चंद्र से निकलने वाला किरन जो है वो अमर्त मैं है इसलिए चंद्र को अमर्त किरन हा ऐसा ही नाम है इसलिए मुगदेंदु जो है चोटा जो चंद्र है और वृद्ध पूर्णी पूर्णी मा का चंद्र नहीं है चोटा जो चंद्र है अर्था चतुर्तिया, चतुर्ति, पंचमी के जो चंद्र है, उससे निकलने वाला जो अमर्त तत्व है, अमर्त तत्व के समान, विलोभनियाम, याने सब को पसंद करने लायक आपका स्वरूप है, अगरिव भगवन, क्योंकि थोड़ा बड़ा हो जाए चंद्र, तब अमर्त भी थो चंद्र को देखने वाला जो अमर्त है, वो सफेद रहता है, वैसे सफेद मूर्ती हैं, परमात्मा की मूर्ती, इसलिए उसे कहते हैं, चोटा जो चंद्र है, उसमें से निकलने वाले, अमर्त के समान दीखने वाले, और सब को अट्रैक करने वाले भगवान का जो उसी को मुगदेंदु निश्यंद विलो भनियाम शब्द से कहते हैं आनन्द सुधा प्रसूतिं क्यों देखने वालों को एकदम आनन्द आता है चंद्र को देखके कौन प्रफुलित नहीं होता है आनन्दित नहीं होता है आखलादित नहीं होता है ऐसा जो आनन्द सुधा आनंद रूपी अमर्त को का उत्पतिस्तान भूत जो परमात्मा का स्वरूप है, जैसे परमात्मा का स्वरूप कैसा है कि जिस प्रकार चंद्र सब को संतुष्ट कराता है, चदी आखलाद ने धातु ही क्या है, चदी आखलाद ने धातु से चंद्रशब्द निश्पन होता याने attraction, चंद्र से बढ़कर कोई attraction नहीं है जिस किसी के जन्म कुंडली में चंद्र बहुत powerful है तो क्या कहते हैं, वो बहुत attractive रहते हैं और चंद्र weak है तो वो मन उसका तिकाना नहीं है मन का कोई तिकाना नहीं रहता है मन इधर उदर भटकता रहता है ऐसी हालत बनता है अगर चंद्र weak है तो इसलिए चंद्र के साथ इसलिए उसे चंद्र अगर भी कहे तो lunatic कहते हैं उस आदमी पागल बन जाता है कौन पागल बनता है जिसके कुंडली में चंद्र बहुत weak रहता है ऐसा बताते हैं इसलिए आनन्द सुधा प्रसूतिम दुग्दसिंदो हो उदाराम वेलाम इवै ख्षिराब्दी, ख्षिर समंदर का जो बहुत लंबा और जो समुद्र का तठ है वेलाम उदाराम वेलाम इवै ख्षिर समंदर का जब बहुत बड़ा बड़ा जो किनारा रहेगा उसी प्रकार हम आपको देखते हैं कि यह मतलब सफेद रहेगा किनारा और वहां का बीच बहुत सुन्दर रहेगा उस बीच के समान परमात्मा को देख रहे हैं इदर तवा मूर्तिम विपस्चिता आचे तसी बावयंते बड़े लोग जो पंडित लोग और वेद वेदानत लोग जो हैं वेद वेदानतों को ज ऐसा अमर्त किरनों के साथ तुरना करते हैं और आनंद सुधा प्रसूती आनंद रुपी जो अमर्त है उसका उत्पतिस्तान मानते हैं और दुपत सिंदु का समुद्र समंदर का अर्ताद शीर समंदर का जो बैंक है किनारा है वो बीच है उसके रुप से मानते हैं ऐसा अक्तलोगों को भी भगवान हयग्रिव का ध्यान कैसे करना चाहिए। उसके लिए एक सुरूप बताते हुबे कहते हैं कि श्लोक में मुख्धेंदु निश्यं लविलो बनियाम मुर्तिम तवानंद सुधा प्रसूतिम विपषित श्चेतसि भावयं पे भेलाम गारा मिरत प्रसुंदो मनोगतं पष्यतिय सदात्व farmers अनिशिणाम् मानसराजाहं संंग् स्वयं पुरो भाग विवादभाजाहा कि मकुरुभतेतस्यकिरो यतार्ः ताम् मनोगतम पश्यती यहा सदा त्वाम मनीशिनाम मानसराजहंसं स्वयं पुरोभाव विवादभाजहा किंकुरुवते तस्यजिरहा यतारहं ऐसा श्लोग है मनीशिनाम मानसराजहंसं और ये भगवान कहां विराजमान है कि बुद्धिमान लोगों के मनरूपी समंदर में एक राजहंस के समान विराजमान है मनरूपी समंदर नहीं मनरूपी जो मानसरोवर है मनुष्यों का जो मानसरोवर है मनरूपी मानसरोवर है और वो भी बड़े बड़े जो पंडित लोग हैं ये अब जैसे चोटे पंडितों को मन में मत रखना कि बड़े लोग पंडित बड़े बड़े पंडित लोग जो हैं जो ग्यानी हैं उस प्रकार के ग्यानियों के मन रूपी मानसरोवर में एक राजहमस के समान विराजमान य चमकेगा और अन्यत्र जाएगा तो उसको इतना संतोष भी नहीं मिलेगा ऐसे हाईग्रिव भगवान जहां विराजमान हैं तो चमकते हैं कि वो मनुश आरता बड़े बड़े विद्वान लोगों के फिर्देयरुपी मानसरोबर में सदा संचार करते हैं अन्यत्र संचार न मानसरोबर में हमस के समान बड़े विद्वान लोगों के हरदे में हरदे मनुरूपी मानसरोबर में हमस के समान परमहमस के समान विराजमान हैं मानसर आजह हमसम तौाम यहा सदा मनोगतम परश्यदी ऐसे विराजमान परमात्मा को अपने मन में भी जो व्यक्ति ध्यान करन बड़े माहरीशियों के खर्दयार बंद में、 हर्दय रूपी एक मानसर रोवर में, हमस کے रूप में विरा जमान, हमसस जैसे विरा जमान परमातमा को हम सामान या मनुश भी ध्यान करेंगे, हमारे खर्दय में ध्यान करेंगे, तो, तस्य गी रहा, उसकी जो वानی है, वो, प विवाद अबाजहा, विवाद करते हैं, मुझे जाने दोने पहले, तुम्हारा भी मतलब यही है, मेरा भी मतलब यही है, तु क्यों पहले जाना चाहते हो, तो मैं पहले जाओंगा उनके वुकाररिंद में, ऐसा है, एक एक शब्द भी, पहले आकर, आहमनमिकता से आकर, के वानी में तब जागर इस परकार के शलोग बनते हैं विदान्देशिक के मुखारविंद से मनो गतम पश्यती यसदात्वाम मानीशिनाम मानसराजहं सं स्वयं पुरो भाग विवाद भाज किंकुर्वते किंकुर्वते अने कहिं करें करते हैं अपिक्षनार्धं कलयंती ये त्वाम आपलावयंतं विशदैही मयुकैही वाचाम प्रवाहे ही अनिवारितैही ते मंदागिनी मंदैतुम् क्षमंते। एक शनार्ध भी जो व्यक्ति एक आदाक्षन भी यानानंद मैंदेवं दिर्मलस्वटिकागर्तिम् आदारम सर्वविद्यानाम हयग्रिवं पास्महें ऐसा जो भी व्यक्ति बोलता है थोड़ी देर भी भगवान को अपने खृदयारविंद में ध्यान करता है तो विशदै सफेद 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 क्लियर मयू के ही किरणों के द्वारा आपलावयंतम हमें दुबाने वाला अपने किरणों में अपकुट को दुबाने वाला यानि भागवान बगवान अपने किरणों के द्वारा बगतों का हर्दय को संपूर्ण कर देते हैं। बगतों के देते हैं। आकाश गंदा को भी दीमी बना सकते हैं। दीमी गती वाली बना सकते हैं। अपने इतनी तेजी से बोलते हैं कि धराधट वानी का प्रवाह आकर गिरता है। आकाश गंदा को भी अपने तेजी से मंदी बना देता है। इतनी बड़ी वानी निकलती है उनके मुखारविंद से। ग्रिव को आदा खशन के लिए भी जो ध्यान कर लेते हैं। जो भगवान अपने अमर्द किरणों से सब को डुबाते रहते हैं। सब को उसमें आखलादित कर देते हैं। संतुष्ट बना देते हैं। उस भगवान को वो कुरूर भगवान तो नहीं है। बहुत प्रेमी हैं और उस प्रेमी भगवान को ध्यान करने में हमें क्या आपती है। उस भगवान को खशनार्द के लिए भी अपिक्शनार्दम कलयंति एत्वामापलावयंतम विशद एर्मयू कईही। अपनी विशद किरनों के द्वारा स्पष्ट किरनों के द्वारा जो भगवान हम सब को डुबा देते हैं। उस भगवान को खशनार्द के लिए भी जो व्यक्ति अपने हर्द यार्विंद में ध्यान करता है। उसकी वानी इतनी प्रवहित होती है कीमानों। और मन्दा की नी अर्थाद वियत गंगा, अकाश गंगा को भी दीमी बना सकती है। अर्थाद दीरगती वाली बना सकती है। इतनी तेजी से वे लोग बोलना शुरू कर देते हैं। सथ आत पर यह है। अपिक्षनार्धं कलयंती एत्वामा प्लावयंतं विशदैर मयुकैं। वाचां प्रवाहे रनिवारितैस्ते मन्दा किनीं। मन्दै तुम्क्षमंते कवितार्किकसिम्हाय कल्यान गुनशालिने। स्रिमते वेंकटे शाय वेदांत गुरवे नमहां। झाहे। झाहे दून खाया